तो बहुत सारे लोगों के मन में एक डाउट होता है कि अगर हम कनाडा जा रहे हैं तो हमारे Total expenses कितने लगेंगे, क्या एजेंट हमसे ज़्यादा पैसे तो नहीं ले रहा, क्या हमारे साथ कोई ठगी तो नहीं हो रही। तो मुझे भी बहुत सारे लोगों के मैसेज आए थे कि हमें इस चीज़ पे एक वीडियो बना के डिटेल में बता दो कि कितने एक्सपेंसेस लगते हैं, ताकि हम कॉन्फिडेंट रहें उस चीज़ के लिए और हमें पता भी चलता रहे कि हमारे साथ सही चल रहा है हमारा प्रोसेस या कोई गलत तो नहीं हो रहा। तो उसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपके कितने एक्सपेंसेस लगेंगे आप अगर कनाडा आ रहे हो एज ए स्टूडेंट, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें, आपको पूरी डिटेल में जानकारी मिल जाएगी। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि हमारी आगे आने वाली इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के बारे में आपको डिटेल्स मिलती रहे। हाँ जी नमस्कार, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल explore canada पे। आपने हमारी पिछली वीडियोस को बहुत प्यार दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज की वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि कितने एक्सपेंसेस अगर आप कनाडा एज ए स्टूडेंट आ रहे हो तो आपको देने पड़ेंगे। तो let's start now. तो जो सबसे पहला और मेन स्टेप होता है कि आपको आइल्स करनी होती है। तो आइल्स के एग्ज़ाम की फ़ीस होती है नॉर्मली 14,800 रुपये अभी के टाइम में है, और उसके लिए आपको कोचिंग के 20 से 30 हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। और उसके बाद जो दूसरा स्टेप आता है, जब एक बार आपकी आइल्स क्लियर हो गई, उसके बाद आपको सबसे बड़ा क्वेश्चन तब आता है कि कौन सा कॉलेज, कितनी फ़ीस और क्या करना है। तो नॉर्मली कॉलेज की फ़ीस ऑफर लेटर पे लिखी होती है कि आपकी कितनी फ़ीस है। फ़ीस थोड़ी वेरी करती रहती है according to the dollar price, कि डॉलर का प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है थोड़ा, बट नॉर्मली जो फ़ीस है वो 14 से 17 हज़ार कनेडियन डॉलर होती है। डिपेंड करता है आप यूनिवर्सिटी में आ रहे हो, पब्लिक कॉलेज में आ रहे हो या प्राइवेट कॉलेज में आ रहे हो, बट नॉर्मली इतनी होती है। तो वो 14 से 17 हज़ार मतलब कि आपकी 9 से 10 लाख रुपए इंडियन करेंसी में अगर हम बात करें तो आपको पे करने पड़ते हैं एज College fees, वो होती है आपकी एक साल की। उसके बाद आपको पे करने पड़ते हैं $10,200 एज ए GIC। तो GIC क्या होती है कि वो पैसे आपको जब कनाडा में आप आते हो तो आपको रिटर्न मिलते हैं एवरी मंथ। पहले महीने आपको $2,000 के करीब मिलेंगे और उसके बाद हर महीने आपको 670 पता नहीं 680 डॉलर के बीच में आपको हर महीने वापस मिलेंगे। ऐसे करके एक साल में आपको आपकी वो सारी मनी वापस मिलेगी। तो वो बनते हैं आज की रेट में अगर हम बात करें तो 6,25,000 के करीब। तो अगर आपने फ़ीस पे कर दी, GIC पे कर दी, उसके बाद जो खर्चे हैं उनमें आता है आपको मेडिकल करवाना होता है। जैसे अगर आप मेडिकल भी डिपेंड करता है आप कौन सी सिटी से करवा रहे हैं। अगर आप मेडिकल चंडीगढ़ वगैरह से करवा रहे हैं वहाँ थोड़ा एक्सपेंसिव रहता है नॉर्मली, क्योंकि वो थोड़े ज़्यादा बिजी रहते हैं, तो वहाँ पर प्राइस रहता है 7,000 रुपये के करीब। और अगर आप लुधियाना वगैरह से करा रहे हो तो वहाँ 5,000 में भी हो जाता है। थोड़ा सा प्राइस वेरिएशन है, वो आप अपनी मतलब कि कन्वीनियंस के हिसाब से करा सकते हैं। तो मेडिकल होने के बाद जो अगली फ़ीस आती है वो आती है कि अगर आपका जो एजेंट है जो फाइल सबमिट करता है वो आपको एक टोकन फ़ीस बोलते हैं उसको वैसे, तो उसमें क्या होता है बायोमेट्रिक्स और एम्बेसी फ़ीस इंक्लूडेड होती है। वो 225 कनेडियन डॉलर लगते हैं, जिसका मतलब कि आपके 15,000 रुपये के करीब बनते हैं। तो टोकन के बाद जो फीस मतलब कि ये तो थे मेन खर्चे, ये मेन खर्चे हैं, इनके अलावा आपके कोई एक्स्ट्रा खर्चा नहीं होता। एजेंट अगर आपको किसी और चीज़ का बोल रहा है, एक ऑफर लेटर होता है, ऑफर लेटर का खर्चा लगता है आपका। ऑफर लेटर डिपेंड करता है कि आप कितने कॉलेजेस में अप्लाई कर रहे हैं। जैसे कि आप अगर एक कॉलेज में अप्लाई कर रहे हैं तो आपको $500 नियर अबाउट फ़ीस होती है ऑफर लेटर की। अगर आप मोर देन वन कॉलेज में अप्लाई कर रहे हैं तो आपको उस हिसाब से आपकी फ़ीस बढ़ती जाएगी, तो वो आप पे डिपेंड करता है। उसके बाद नॉर्मली एजेंट की फ़ीस होती है 10 से 20 25 हज़ार रुपये से मैक्सिमम इतने के लेते हैं। इससे ज़्यादा अगर कोई ले रहा है तो मतलब कि कुछ गलती है, ऐसा सही नहीं है उसमें, क्योंकि मैंने करवाया था मेरा प्रोसेस तो मेरे से 10,000 रुपये लिए थे मेरे सारे प्रोसेस के। उसके बाद जो अगली चीज़ आती है उसमें यह आता है कि आपकी टिकट्स, आपके मतलब कि आप कपड़े वगैरह ख़रीद रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, सारा कुछ, तो उसको आप 1 लाख रुपए मान के चलो। बहुत ज़्यादा शॉपिंग करने की ज़रूरत नहीं होती। 1 लाख रुपए में आपकी टिकट भी हो जाएगी, शॉपिंग भी हो जाएगी। और जब हम कनाडा आ रहे हैं तो हमें 50,000 रुपये साथ में लेके आया करो, एटलीस्ट $1,000 तो होने चाहिए, क्योंकि पहले महीने अगर बाई चांस कोई काम में दिक्कत वगैरह आए तो हमारे एक्सपेंसेस है वो कवर हो सके। तो इन टोटल सब चीज़ों को जोड़ के अगर हम पैसे की बात करें तो आपके 18 से 20 लाख रुपए बनते हैं। तो 18 से 20 लाख में आपकी आइल्स से लेके और आप कनाडा में एक महीने तक रह सकते हो अगर आपका प्रोसेस प्रॉपरली चल रहा है। अब अगर भाई कोई भाई मेरी तरह आइल्स 4 बार कर रहा है, 5 बार कर रहा है, तो उसके एक्सपेंसेस इंक्रीज हो जाएंगे। तो वो ऐसे इंक्लूड मत करना कि भाई आपने 18 लाख बताए थे, मेरे तो 22 लाख लगे। तो आइल्स एक बार में क्लियर करने की सोचा करो, सारे काम एक बार में क्लियर कर दोगे तो आपके नॉर्मली इतने ही खर्चे लगेंगे। और इसके अलावा कोई इतना बड़ा कोई और किसी भी चीज़ का कोई खर्चा नहीं होता। तो आप मतलब कि पहले रिसर्च किया करो हर चीज़ के बारे में, किसी को भी पैसे देने के से पहले 4 बार सोचा करो कि मुझे कौन किस चीज़ के पैसे देने चाहिए, किस किस चीज़ के नहीं देने चाहिए, क्योंकि एक छोटा सा डॉक्यूमेंट के लिए 50-50 हज़ार रुपये ले लेते हैं और एंड ऑफ the day हमारे बहुत सारे पैसे लग जाते हैं, उसके बाद हमारे पास पैसे बचते भी नहीं हैं। तो ऐसा मत किया करो, पूरा ध्यान से प्रॉपरली चेक करके और प्रोसेस को किया करो। और अगर आपको कोई भी डाउट आ रहा है कि कौन से कॉलेज में अगर कुछ भी दिक्कत आ रही है किसी भी तरह की, तो आप हमेशा हमें Instagram पे मैसेज कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं कि हमें कितनी फ़ीस वगैरह पे करनी पड़ेगी या कितना क्या प्रोसेस है। तो मैं एज सुन एज पॉसिबल आपके हर चीज़ का रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। और आगे आने वाली वीडियोस में आपको मैं और डिटेल में और बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानकारी दूंगा जिनके बारे में मुझे नॉलेज नहीं थी, बट आज मुझे नॉलेज है, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँगा। अगेन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि आपको आगे आने वाली इंटरेस्टिंग वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशन मिलता रहे और हमारा भी हौसला बढ़ता रहे। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। Thank you so much, have a good day.